है मिला इहलो च्णेंटैन्व अल्स आज लोग मुटप से लिए gotta लोग कि शो के यईए सकर्ण फिजिक्स का जो पार्ट चल रहा है कि माटनचिफिक्स माटनचिफिक्स से वहंद डायोड और ट्रांजिस्टर वाले पाठ में हम लोगों को डायोड ही पढ़ना है क्यावल और डायोड वाले पाठ में हम लोग डायोड का उप्योग देख रहे हैं आजकल तो डायोड के उप्योग में हम लोग डायोड आज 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 हाफ रेक्टिफायर हाफ रेक्टिफायर और फुल ऑज वेव रेक्टिफायर हाफ रेक्टिफायर और फूल वेःक्टिफायर ये दो वाला दोनों लोग पिछले व्यडियों पढ़ चुके थे मैं आज हम लोग डायोड का एक दूसरा उपयोग पढ़ेंगे डायोड से हम लोग in Chicago weiß how come we plot up करते हैं me or Yes Hey ऑसे डायोड बनाए जाए जिन में से to be a gene में जिसे प्रकास उथ सर्जित होता हो प्रकास निकले है प्रकास प्राप्त हो प्रकास उथ जब राप्त हो ऐसे डायोड को हम लोग आते हैं कि लाइट Light Emitting Light Emitting Diode Means वो Diode जिससे ह हम लोगों को प्रकास प्राफ़्त होता है ऐसे Diode का में लोक आते है Light Emitting Diode Sight में इसको हम लोक आते है Sight में इस Diode का में लोक आते है LED P्रकास उत्सर्जक डायोड LED का पुरा नाम है Light Emitting Diode means प्रकास उत्सर्जक डायोड ऐसा डायोड जिसमें से प्रकास का उत्सर्जन होता है ऐसे डायोड का हम लोग प्रकास उत्सर्जक डायोड क्या होते हैं तो प्रकास उत्सर्जक डायोड जो है परिपथ में अग्र अभिनत्त करके परिपथ में फार्वार्ड बेसिंग से शुरोष से जोड़े जाते हैं कि फार्वार्ड बेसिंग से जोड़ने का ताथ पर यह है कि इसके यंद्षेत्र को यंद्षेत्र को से और फेक्षे को धन्ढ प्लेट से जोड देते हैं तो इस प्रकावλάका जो डायोड है यह डायोड जो है अ कि प्रकास उठ्षारजक डायोड का कारिक लगता है अ हो कि प्रकास उठ्षारजक का प्रकास उत्सर्जक डायोड क्या होते हैं प्रकास उत्सर्जक डायोड होते हैं जो परपत में या फारवर्ड बेसिंग में जोड़े जाने पर उस डायोड से यदि प्रकास का उत्सर्जन होता है तो ऐसे डायोड को प्रकास उत्सर्जक डायोड कहते हैं अब यह प्रकास उ मुंलों आगे बात करेंगे तो अभी हम जो सिर्फ यह जाने हैं कि क्या है या प्रकास रेख दैयोड क्या है तो वे डैयोड जिन से प्रकास हुद्जा का उस्जण होता है यह या इसे डैयोड को सब्सक्राइव यह लोग प्रकास उत्सर्जक डेयोड कहते हैं है प्रकास उत्सर्जक डेयोड के या LED के कर दो अब लगश्र अगर हम लोग LED का क्या है अब हम लोग वह कहते हैं भी आई वक रखेंच है तो एलेडी का भी आई वक्र कैसा मिलेगा उसके लिए देखिए कि यहां पे हम लोग कर घृइबов six और आइवक्र जो भी बनाते हैं LED के लिए या डiada हो के लिए या ट्वात के लिए यह गांने तो यह ग्ली पोण cuma देंगे मतलब है मतलब इस LED के लिए यहां पर यह भी अफ पोटेंसियल बेरियर के बाद अगर उसका भीभो पहुंच जाता है डायोड का तो अगर अभिन डायोड जो है अपना कार्य शुरू कर देता है और डायोड जो है इस इस्थिती में डायोड प्रचलित नहीं होता है डायोड प्रक अधी के लिए आवसक है कि डायोड पर जो लगाय गया है उस बीभा लगोडन जो है घुर Ст अग्लatyMusic रिव से अहिका होने पर ही डायोड συ जुक्त में दूस्वे चहते में डूसरे रीजन में कर्य करता है इसका रिवर्ष वाला बनाएंगे तो ब्ल्वज वाला इससे बने है कि तो यह क्यमा इस चट के लिए कार करता है डायोड को प्रकास यह एलीडी को हमसा फारवर्ड वेसिंग में कि बेसिंग में ही पजपष से जोड़ा जाता हैं है अगर इसको हम रिवर्स में जोड़ गाहिए तो डायोड निष्चत रूप क्या होता है वो खराब जाता है इतना अधिक उसमा उत्पन होता है अधिक व्हूर्फ सकते हैं कि वह प्रकास का उत्सषरजन करने लगता है वास्तों में डायुड कारिके कर आता है और और एलेडी होते क्या है तो एलेडी के लिए एलेडी होते क्या है या प्रताति स्राजक्ट लार्जक च्रीपन यह पणते क्या यह यह बनाता है यह रहे जब बनता है तो डायोड के संधी पर यहां पर एक आउच्छे परत बन जाता है और इस आउच्छे परत का आउच्छे परत तो डायोड में आउच्छे परत वह छेत्र होते हैं जिसमें न तो कोई इलेक्ट्रान होता है और नहीं कोई इसमें कोटर होते हैं किसी डायोड का आउच्छे परत वह छेत्र होता है जिसमें कोई इलेक्ट्रान और कोटर जो नहीं होता है इसमें इलेक्ट्रान और कोटर एक दूसरे को उदासिन कर देते हैं करके जो छेत्र बनता है या इनके उद परस्पर यूगमित होते हैं कोटर और इलेक्ट्रान परस्पर यूगमित होते हैं और कोटर और इलेक्ट्रान के यूगमित होने पर यूगमित होने के पहले जो उर्जा इस इलेक्ट्रान और कोटर दोनों की उर्जा होती है वही उर्जा जो है वही उर्जा जो है विद्द कि प्रकास व्र निकलता है या या स्थरों करते हैं दोनों औरा जो होती है यह ãyryoJ significa के रूप में विद्दु चुमकी तरणक के रूप में वहां से उत्सरजित होती है अब आगया प्रकास उत्सरजक डायोड है प्रकास उतवसर्जक डायोड हम लोग silicon या इस प्रकार का होना चाहिए कि इससे जो उर्जा निकले काैसी उर्जा निकले तो इनके युग्मित होने की बाद जो जो पीनले ऊछले जो ऑडबी के रूप में जो बिआशीयर्ञ निकल रहा है इस वी की तरफ डर्ध अगर हम लोग ए ध्रिशा प्रकास के छित्र में कि ओर्टेथ जो विदू चुम की तरंग के रूप में निकल रहा है उस की तरंग का तरंग । यॉदि चारहजार अंग्र स्टीयाम से लेकर 快AA जैस्सी में अर्गार कारी करें और कर दोंतर तो होगा लेकिन अंग्र प्रकास के रूप में नहीं कर सकते तो सिलिकान और जर्मिनियम का डायोड बनता है कि नहीं बनता है या बनाया जा सकता है कि नहीं बनाया जा सकता है इसके पहले आपको सिलिकान और जर्मिनियम के लिए दोनों का बताया है कि सिलिकान और जर्मिनियम का अगर हम लोग क्या कर अगर उसकी इस्थेती प्वांट सेवन है all now है थाइफ बोल्ट का वता है ऐसी जो भीऒ प्राचीर अस्थापित फैन स्थापित होता वह फ्वा mantla CT Bolton वोताई किसका सिलिकान तो मां की चलिएडीजिज्द सेवन न Ann välे घृंट जाए जिससे को इलेक्टर योंत सेवन फाइफ लेक्टाइफ सेबन फाइफ इलेक्टर रूट है कने से पड़त होते हैं जिनका सरफ जोती होता है चाहर बैंड रीगतों होता है और एनर्जी गैप जो होता है यह बहुत कम होता है जिलिकान के लिए पास इनर्जी लेवल है अब सिलिकान के लिए तो यह पॉइंट से बाइप नवह प्राचीर यहां बना तो उस बीवोप्राचीर से लेक्ट्रान जाने इतनी इनर्जी का मान हम ले सकते कि इतना पॉइंट सेवन फाइफ इलेक्ट्रान बोल्ट इसको जूल में बदले लो 6.6 मैनस 19 जूल इतनी उध्या चाहिए तो ही इलेक्ट्रान जो है जर्मिनियों सो माने ड्याओड में आर्पार हो सकते या यूगमित हो सकते हैं तो इतनी उर्जा वाले एलेक्ट्रान के युगमित होने के बाद जो विद्दू चुम की तरंग निकलेगा उस तरंग का तरंग दैद कितना होगा तो लेमडा इस एक्वल टू यसी बाइजी इस फार्मूले संब्सिदे उस तरंग दैद का मान निकाल सकते हैं यसी सब्सक्राइब यह नियर अबाव शोला हजार पांचसो एंगे स्ट्रम यह लंबाई मीटर में इसको साल पर इंट्रम इन्टू यह जो कांस्टेंट हैं पूरा साल करने पर लगवग इतना आता है लगवग इस का मांज इतना आता है शोलह हजार पांस सो जबकि दिस प्रकास का तरंग दैद बता गया था आपको दिस प्रकास का तरंग दैद चार फजार अंग्रिस्ट्राम से लेकिए प्रकास की तरंगद्याद इसके बीच में है तो आमको द्रिस प्रकास को रूप में काम करता है और दिखाई देता है और इससे अधिक अधिक है तो वह देख नहीं सकते हैं तो हम लोगों को एक ऐसा अर्दचालक लेना चाहिए संदक्राइब जिसका इस प्रकार से हो कि लेंडा कमान जो इसके बीच में आवे इसके लिए हम लोगों को LED बनाने के लिए एक ऐसे अर्थचालक को लेते हैं जिसका एजी का मान लगभग एक दस्मलों छै इलेक्ट्रियान बोल्ट के तुल्य हो ऐसे अर्थचालक को हम लोग प्रकास उत्सर्जक डायोड के रूप में इसका उपयोग कर सकते हैं कि यह है कि एक दस्मलों छैपे भी सायद नहों यह लगभग एक दस्मलों आठ इलेक्ट्रियान बोल्ट आता है तो ऐसे अर्धचालक का उपयोग हम लोगों को एलेडी के लिए करना चाहिए हम लोग एलेडी सिलिकान और जर्मिनियम से नहीं बना सकते एलेडी बनाने के लिए हम लो इसकी बहलू जो है एक लिस्ट कम से कम एक दस्मलों आठ एलेक्ट्रान बोल्ट के बरावर या के आसपास होना चाहिए इसके आसपास इजी कमान रखेंगे लोग तो लेमडा कमान जो है यह 4000 से लेके अठात्र स्वेंगे श्ट्राम के बीज में जो है लेमडा कमान आ जाएगा इसके वाद से एलेडी की एलेडी की परमपरागत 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 लेंपों पे कि लैंपों के साथ के साथ तुलना की एलेडी और जो परमपरागत लेमप हैं लोगों के जो परकास स्वर्जक श्रोथ है उनके बीच में तुलना करें तो यहां मिलता है कि एलेडी एक बहुत ही उप्योगी प्रकास्परोत है क्योंकि यह आकार में बहुत ही छोटा होता है यह मिلف 1-2 मिलीमिटर के क्यों कोट होता है और इसको जो है एक transparent किसी ठोस पता से इसको ढघका जाता है इसको किसी अन्य प्रकास होने वाले छत्री से बचाने के लिए इसका आकार वह चोटा होता है हलका होता है यह बहुत ही कम ँर्जा करते हैं फिर इसको का स्थाई तो जो है आप एक शक्रित अधिक है और एलेडी के बल्ब जो है आप एक शक्रित बहुत कम वाट के हुआ करते हैं और एलेडी को अधिक दिनों तक अधिक दिनों तक कारे सिल रहता है वो कारी करता है अने बल्बों की तुलना में तो एलेडी एक बहुत ही क्या करते हैं को मि प्रकास में चेंज करते हैं भी तुझ को का सब्सक्राइख निर्ण का बन होता है ऐडी संका बलत पिलामेंट आगा बहुता है उसमा में जता है तकृत है कि हम कि अ movie तो परशकत वा yan कि यह अन्ठान्वे प्रत्षत प्रकास केवल दो सुँ भी कम जो है उसमाउत उतपन करता है तो एल एलएडी से प्रप्त उर्जाट वहां प्रकास धंडा प्रकास लीडी से जो प्रकास उत्पतन होता है गौलब होता है इस प्रकास होता है वह अन्च बल्व कि तुलणा में अत्यदिक स्रेश्ट है आज के लिए बस इतना है ओके एक्ट-घू झाल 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 झाल